Welcome back to my YouTube channel. मेरा नाम है Shubhin और आज मैं एक बजट फ़ोन के बारे में बात करने वाला हूँ। मैंने रिसेंटली एक फ़ोन परचेज़ करा है, उसके बारे में बात करने वाला हूँ। अराउंड सिक्सटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का ये मेरे को फ़ोन पड़ा है। मैंने ऑफिस के पर्पज़ से लिया है, जिसमें ऑफिस, ऑफिस के स्टाफ को हम लोग दे सकें। तो तीन चार फ़ोन्स हम अलग अलग तरीके के देख रहे थे, जिसमें मोटो जी था, इन्फिनिक्स का एक फ़ोन था, रेडमी के थर्टीन सी था। तो ये सारे अलग अलग तरीके के फ़ोन पड़े थे, लेकिन मेरा बजट सिर्फ सिक्सटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ के आसपास था। और भी आप अगर आपके पास कार्ड्स वगैरह हैं तो लगाकर और पाँच सौ रुपये तक का डिस्काउंट इसमें, या तीन सौ से पाँच सौ रुपये तक का आप डिस्काउंट ले सकते थे। तो मेरा फ़ोन जो आज मैंने परचेज़ करा है वो है TECNO POP 8। ये कंपनी का फ़ोन है और काफ़ी अच्छे रिव्यूज़ थे इसके, ऑनलाइन भी मैंने रिसर्च वगैरह भी करी। तो एज़ कंपेयर टू कंपेटिटर्स ये काफ़ी सारा फीचर्स वगैरह आपको दे रहा था, तभी मैंने इसको परचेज़ किया है। तो चलिए शुरू करते हैं और इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो सबसे पहले मैं फ़ोन ओपन आपको कर देता हूँ, साइड से कट लगाता हूँ सिंपल सा। बड़ी ही प्लेन पैकेजिंग दे रखी है और काफ़ी सारी चीज़ें इसके अंदर मैंशनड है। बहुत सिंपल पैकेजिंग है, आपको कोई प्रीमियम तरीके की पैकेजिंग यहाँ नहीं मिल रही है। इसके साथ अगर देखते हैं तो डुअल स्पीकर्स मिलते हैं जिसमें 400% बिग वॉल्यूम आती है। ये एक्चुअली काफ़ी ट्रू है। मैंने जो ऑनलाइन रिव्यूज़ और भी देखे, लाइक मोटो जी के अगेंस्ट, इन्फिनिक्स के अगेंस्ट, रेडमी के अगेंस्ट, उसके कंपैरिजन में ये सबसे ज़्यादा लाउड था। इसमें ऊपर लिखा है एट जी बी रैम, जिसमें एक्सटेंडेबल रैम ये कहते हैं फोर जी बी की है, लेकिन एक्चुअली इसके अंदर फोर जी बी रैम ही मिलती है और सिक्सटी फोर जी बी रोम मिलती है। उसके अलावा देखें एक आपको माइक्रो एस डी कार्ड भी मिल जाता है, कार्ड का एरिया भी मिल जाता है जहां पर आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं। तो 90 हर्ट्ज़ का स्क्रीन मिल जाता है, पाँच हज़ार एम ए एच की बैटरी और ऑक्टा कोर इसके अंदर एक प्रोसेसर मिलता है। चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं और फर्स्ट लुक देखते हैं। आईफोन की तरह इसका लुक आता है, तो हल्का सा स्टाफ की डिमांड थी कि भाई सर ऐसा फ़ोन दे दीजिए जो और ज़्यादा स्टाइलिश लगे, तो इस वजह से भी एक रीज़न था जो हमने परचेज़ करा है इसको। साइड से हल्का सा खोलते हैं तो पीछे आप देख सकते हो, अभी मैं आपको कैमरा सेक्शन भी दिखाता हूँ इसका। सो ये ओपन करा तो बड़ा स्लीक सा फ़ोन लग रहा है, काफ़ी ईजी टू कैरी, कोई वेट पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत हैवी नहीं है। और इसको अनबॉक्सिंग करते हैं यहाँ पर। अनबॉक्सिंग के लिए ये आपको लीव खोलनी पड़ती है एक, और ये फ़ोन आपका हाथ में आ जाता है। फ़ोन को चलिए एक सेकंड में अनबॉक्स करते हैं, पहले देख लेते हैं कि बॉक्स में क्या कंटेंट्स हैं। इस फ़ोन के हिसाब से अगर देखें तो पैकेजिंग, अ, बिल्कुल एप्ट है, इसी तरीके की होती है। प्लस आपको फ़ोन के अंदर ऑलरेडी एक कवर मिल जाता है, which is a very nice thing. Cover आप देख सकते हो, बिल्कुल बढ़िया से कवर मिल जाता है। आपको पूरा चार्जर का सेट मिल जाता है और सिम इजेक्शन ट्रे भी मिल जाती है। तो ये तीनों चीज़ें आपको इधर मिल जाती हैं। इसके अलावा ज़्यादा कुछ नहीं है, पेपर वर्क भी बहुत कम रखा है, बहुत ही कम पेपर वर्क है और बॉक्स में सिर्फ ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। सी टाइप आपको चार्जिंग पोर्ट मिल जाती है, दस वाट की चार्जिंग, अ, चार्जर आपको इसके अंदर मिलता है, लेकिन ये सपोर्ट ज़्यादा कर जाता है। सो टेक्नो लिखा हुआ है। चलिए फ़ोन का कवर भी चढ़ा देते हैं, बड़ा स्लीक सा कवर है। तो एच आई ओ एस इनका है, जो मेन ऑपरेटिंग सिस्टम इसका है टेक्नो का, वो एच आई ओ एस है और थर्टीन वर्जन इसके अंदर डाला हुआ है। आगे बढ़ते हैं तो ये बेस्ड ऑन एंड्रॉयड थर्टीन है। तो फ़ोन की फर्स्ट फील आप देख सकते हो इधर बिल्कुल क्लियरली, यहाँ पर आपके सामने फ़ोन ऑन हो गया है। मूवमेंट बहुत कंफर्टेबल है, एकदम स्मूथली आप इसको, अ, चल पा रहा है, कोई लैग नहीं किसी तरीके का। अभी कोई किसी भी तरीके का लैग नहीं है। काफ़ी सारे ऑप्शन ये बता रहा है। अपने हर एंड्रॉयड अपने अपने तरीके से ऑप्टिमाइज्ड होता है और नए नए तरीके के फीचर्स कुछ कुछ कंपनीज सेटअप कर देती हैं। H I S O S H I O S जो ये है, इसके अंदर अलग तरीके के फीचर्स कुछ मिल रहे होंगे। एकदम कंफर्टेबल लग रहा है। स्क्रीन साइज़ वगैरह देखें तो बहुत अच्छा, काफ़ी प्रीमियम लग रहा है। पीछे आप कैमरास देख सकते हो, बिल्कुल आईफोन वाला लुक टाइप देने की कोशिश करिए। दो हल्के से बड़े हैं और लेफ्ट साइड में अगर देखोगे तो ये आपका फ्लैश का बटन है और दो कैमराज आपको इधर दे रखे हैं। कैमरा में चलते हैं तो कैमरा क्वालिटी अगर चेक करते हैं तो कैमरा क्वालिटी काफ़ी अच्छी लग रही है मेरे को। और मैं आपको कुछ सैम्पल्स इधर दिखा दूंगा। ये जैसे मैंने फ़ोटो क्लिक करी है, काफ़ी बढ़िया लग रही है। सेल्फी भी अगर क्लिक करते हैं तो मतलब फॉर द बजट अगर सिक्सटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो ये कहीं भी किसी भी तरीके से मात नहीं खा रहा है अभी। फाइव थाउजेंड एम एच की आपको बैटरी मिलती है, बारह मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है इसके अंदर सेकेंडरी, और डुअल कैमरा मिलता है। काफ़ी सही है ओवरऑल, किसी भी तरीके की कोई दिक्कत नहीं लग रही है। तो एक बजट फ़ोन अगर आप कंसिडर करना चाहते हैं अपने लिए तो बिल्कुल इसको देख सकते हैं।